हेलो दोस्तों, welcome to channel on M K work. आपका मेरे चैनल पर स्वागत है। विषय सामाजिक विज्ञान, worksheet नंबर 25, कक्षा टेंथ, विनिर्माण उद्योग। नीचे दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर उत्तर दीजिए। कच्चे पदार्थों को मूल्यवान उत्पाद में परिवर्तन कर अधिक मात्रा में वस्तुओं के उत्पादन को विनिर्माण या वस्तु निर्माण कहा जाता है। आप जानते हैं ही हैं कि कागज लकड़ी से चीनी, कागज लकड़ी से, चीनी गन्ने से, लोहा इस्पात लौह अयस्क आदि से बनता है। द्वितीय क्षेत्रक क्षेत्र के कार्यों में लगे व्यक्ति कच्चे माल को परिष्कृत और उन्नत वस्तुओं के में बदलने में लगे होते हैं। विनिर्माण उद्योग इसी से संबंधित है। किसी देश की आर्थिक उन्नति विनिर्माण उद्योग के विकास से पर निर्भर होती है। इस उद्योगों को आर्थिक विकास की रीढ़ इसलिए समझा जाता है क्योंकि यह कृषि के आधुनिकीकरण में सहायक है। यह उसके लिए ज़रूरी तकनीकी विकास करता है। यह देश में बेरोजगारी तथा गरीबी के खात्मों खात्मे के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। इस इनसे निर्मित वस्तुओं के व्यापार से विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। वे देश ही विकसित कहलाते हैं जहाँ विनिर्माण उद्योग अधिक है। भारत का विकास भी औद्योगिक विकास से ही संभव है। आइए इनसे रिलेटेड कुछ प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो पहला प्रश्न है, विनिर्माण उद्योग कहाँ जहाँ कुछ मामलों में कृषि पर निर्भर है वहीं कृषि के विकास में सहायक भी है, कैसे? उत्तर है, कृषि और उद्योग पर आधारित उद्योगों ने कृषि पैदावार बढ़ोतरी को प्रोत्साहित किया है। ये उद्योग कच्चे माल के लिए कृषि पर निर्भर है और इनके द्वारा निर्मित उत्पाद जैसे सिंचाई के लिए पंप, उर्वरक, कीटनाशक दवाएँ, प्लास्टिक पाइप, मशीनें व कृषि औजार आदि पर किसान निर्भर है। प्रश्न नंबर दो है, विनिर्माण उद्योगों को क्यों आर्थिक विकास की रीढ़ कहा जाता है? कोई दो कारण बताइए। उत्तर है, ऐसा इसलिए समझा जाता है क्योंकि पहला तो ये है, विनिर्माण उद्योग कृषि के आधुनिकीकरण में सहायक होने के साथ साथ द्वितीय और तृतीय सेवाओं में रोजगार उपलब्ध कराकर कृषि पर हमारी निर्भरता को कम करता है। और दूसरा है, निर्मित वस्तुओं के निर्यात से वाणिज्य व्यापार को बढ़ावा मिलता है, जिससे अपेक्षित विदेशी मुद्रा की प्राप्ति होती है। प्रश्न नंबर तीन है, आप अपने जीवन में प्रयोग करने वाली किन्हीं ऐसे पांच वस्तुओं के नाम बताइए जो विनिर्माण उद्योगों द्वारा निर्मित है। उत्तर है, लकड़ी से बनी हुई कागज, गन्ने से बनी हुई चीनी, कपड़ा, जूते, बर्तन, चाय तथा मृदा के दीप। प्रश्न नंबर चार है, आपके शहर में या आसपास कौन से विनिर्माण उद्योग हैं? उत्तर है, दिल्ली भी उद्योगों का सबसे बड़ा केंद्र है, जैसे टेलीविज़न मशीनें, कपड़ा, खेल कूद का मैदान, मोटर गाड़ियाँ या साइकिलों के हिस्से, पुर्जे आदि। तो आज की हमारी worksheet कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको चैनल अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.